पोको रिपेटिंग अर्ड वे इसमें क्या है यह नए टेंडम है इसके बारे में बुले तो लगबग हर किसी को मालूम नहीं रहता है बाकि है प्ले और वो टेंडम नौर्मल तरीके से हर किसी को लगाना आता है लेकिन इसमें क्या है फिटिंग का थोड़क चैंड जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यह फिटिंग इसमें अलग आता है, अब आप लोग इस पर कन्फ्यूज रहते हैं कि यह लगता कैसे है, बाकी इसे हम दोर्मल है, आप देखो, वो दूसरे टेंटन जैसा है, यह देखो, सब ब्लोद है, इसको अंदर गुसाएंगे तो वो पिच्छ लगाएं, मैं भी बहुत ट्राई किया, मेरे को वीडियो नहीं मिला, तो मैंने सोचा, मैं इसको दिखाता हूँ, वह लोग, मिस्त्री लोग को, कि इसको लगाते कैसे, सिंपल आपको इसको यह मलब जो प्लाई आएगी, उसके निच्छी लगेगा इसे, फिर यह यह जैसे देख रहे हो, मोडिया का पिटिंग उससे हैं, इसका खाली पलाई कि यहां से निच्छे से स्कुरू डाल के उपर पलाई फिट करके बाद में डालना पड़ता है, कोई जादा मलब दिमाग वाला काम नहीं है इसमें, लेकिन जब कोई नहीं देखा रहता है, पह पिटिंग हो जाएगा, फिटिंग होने बाद में यह आप ऐटोमेटिंग लोग हो जाएगा, इसको खौलने के लिए भी यह पूस बटन दिया है, और यह जो होल दिख रहे हैं, यह मोड यह में इधर से पीच्छे से स्कुरू लगेंगे, जो कि मोड यह पैटिंग होगा, अब मैं, रेगुलर टेंडम के हिसाब से तो यह इसमें ज्यादा है, माता बची, बाकी यह नॉर्मल है, एक बार समझ में आ जाए तो बरोबर है, इसमें कोई तकली भी नहीं, इतना है पार्टिया पहले डाल के, बिठा के, इसको डालना पड़ता है, जो कि यह एक नया मो प्रणूम नहीं, आप मिस्त्रियों क्या करता हो, कृष्टुमर के सामने ऐसे बोलते हैं तो अपना एक बात है, बेजती का डंग भी हो जाता है, लेकिन फिर मैं खुझ समझ गई इसको, आखिर में वीडियो भी नहीं मिला, यूटूब पर कोच किया, इसका कुम्पनी का क और या वैसे ही लगेगा, पार्ट या वैसे ही डाला जाएगा, लेकिन ये थोड़ा लॉक सिस्टम है, इसमें फरक है, ये देखो, बस ये इतना ही है, उसमें क्या है ना, दूसरी टेंडम में यहां से, सब में लिचे से इसको गडालने का उप्सन दिया रहता है, इसमें प्रनीचर के बारे में जो भी आप हो है, मैं दिखाता रहे तो,